जबी पाशा नो प्यार करन वाले सरोते आना ते दे लोता नवाद आज तू सुनोंगे डक्टर नरिंदर सिंख पूर जी दोरा लिखी किताब रोशनिया कपडे पहरावा अते फैशन कपडे पैनना समाजिक लोड अते कर्तब है किसे बारे मुडला अनुमान उस दे पहरावे तों ही लाए जानदा है अते अकलसबंदी अनुमान लाउन वास्ते नेड़े आउन दी लोड़ पेंदी है पर नेड़े आउना जान पछान तो बिना संबब नहीं हुंदा कपड़े शरीर दा क्योंकि बदेरे पाग मल दे हन इन फांसले तों भी वेखे उन मानने जा सकते हन शरीर उते जो भी पेंने आ लाया मलया जानदा है ओह कई बारी अपना कोह जुच्पाऊं ले हन दा है ऐसी शिशे विच अपने आप उन वेख दे हां बकी सब थामाते अपने आप उन विखाऊं दे ही हां इस्तिरी दे कपड़े उस दे पिता जा पती दी आर्थिक स्तिती बारे दस दे हन जुदों की पती दा लिबास दस्दा है की पतनी उसनों किमे सामदी संबाल दी है कोई भी इस्तिरी अपने रुटबे नालों नीमे कपड़े नहीं पैनन दी पहरावे तों किसे दे रुजगार, आमदन, इलाके, तर्म, उमर अते कौमेत दा पता लगदा है कपड़े नजर लगणतों बचन श्रीर ते लगए जाखमा दे निशाना नुछ पाउन कपड़े पामे पैनने श्रीर ते बारले हिस्से ते जान दे है परहे साड़ी सोचनी ते साड़े विहार नू डूंग्यों पर आवित करदे है इस्तरी दे कपड़े उस दी सब्याचार कते समाजिक चमड़ी हुंदे है मनुखी नसल नू चलाई रखन विच इस्तरी दा जोगदान वदेरे हुंदा है इस कारण इस्तरी पुर्शनालों वदेरे गूड हुंदी है जिस कारण उस दा शरीर करहस भी वदेरे गूड हुंदा है उस दे आंग पेत परे गुजे अते लुके हुए हुंदे हन इस्तरी हर चीज नू लुकों के असिदे टंगनाल पर गड़ कर दी है इना कारण करके इस्तरी दा मन वलावेदार अते बुदेरे बचित्टर हुंदा है जिस कारण इस्तरी दा मनों वशलेशन करना सोखा नहीं हुंदा क्योंकि उस दी मान सिक स्थिति बुदेरे जटल अते नरंतर बदल दीरेंदी है इही कार्ण है कि पुर्ष सब कुछ जान के भी इस्तरी नू जानन दा दावा नहीं कर सकदा इना पखा कार्ण इस्तरी दे कपड़े बदेरे रंगां बदेरे तेहां अते बदेरे सीना वाले अते बदेरे मातरा विच हुंदे हन इस तरी समाज नाल वदेरे एकसर हुंदी है क्योंकि युसनु समाज दी लोड वदेरे हुंदी है ओहता आर्मिक भी वदेरे हुंदी है क्योंकि संतान प्रापतियते संतान दी रख्यादे पक्षों उस दी कुदरत दे निरपरता वदेरे हुंदी है सोहो समाजिक लोड स्थिती अते अवसर अनसार कपड़े पैन दी है इस्तरी ली चंगे खब में अते उसदी पसंदे कपड़े उसदे रोगां सोगां दावी इलाज साबट होंदे हन किसे समाजदा असली लबास उस्तरीयां दा होंदा है पुर्शादे लवास विच वन्स वन्ता नहीं हुंदी, जोदों की इस्तिरी कपड़े बदल लवे ताहों आप बदली होई लगदी है. इस्तिरी अपनी बदली होई मानसिक स्तितीदा प्लगटावा बदले होए कपड़ें राहीं कर दी है. जो तसली पुर्षनु कमाई करके मिल दी है ओहो जही तसली इस्तरी नू टुक में फाब में कपडे पैनन नाल मिल दी है उमर कोई होवे इस्तरी दी हो और नमें कपडें दी तांग बनी रेंदी है इस्तरी नू पैनन वाली दित्ती कोई सोगात गल्त नहीं हंदी इस्तिरीन जोदों भी किसे समागम लई बुलाया जानदा है ताहो सूचना मिल दें ही सोचन लग पैंदी है कि यहो ओदों की पैंनेंगी कपडे सतकार ते प्यार प्राप्त करन दावसिला हूंदे हन मुनुख होरां दे कपड़ें दासन मान करदा है कपड़ें दे दारते ही किसे नों बिठाया जानदा है अते टुकमा विहार किता जानदा है ऐसी दूजियां दे कपड़ें उत्ते अपनी नजर कमाऊंदे हां अते वखवख पक्छानों नहार दे हां ऐसी जानन दा जतन कर दे हां कि कपड़े टक दे की हन उबार दे की हन, लुकाउं दे की हन, प्रगटाउं दे की हन आवें पैनने होए कपड़या तो माएक लावता नहीं उठाया जा सकदा पर इना नाल मनुखनों महत्व मिल्दा है पहरावा मुख तोरते दो परकारदा होंदा है कारोबारी अते समागमी कारोबारी कारजां दुरान पैननी वर्दी जाका पड़यानू पहरावा केंदे हन जोदों की किसे विशेश अवसरदा समागमी पहरावा फैशन अखवांदा है फैशन स्रीर के दर्शन अते लबास दे संतुलन विचोप ज़दा है सारे वसिल्यां दे काबज पुर्शा नू परवावित करन लई इस्तरी कोल अपने श्रीर ते पहरावे दे फैशन दे रूबिच दुगने हथ्यार ते संद हंदे हन इस्तरी दे परवावशाली लवास कारन पुर्श इस्तरी दे बोलन तो पहला ही उस दे पाशंदी दाद दे लग पेंदे हन समागमा ते रौन कलाउन अते समाजिक वातावरन नू गरमाउन दे पुर्श इस्तरी दी जिम्मेवारी वद जन्दी है पुर्श ने सोने संदर होन दा मान ते आग देता है संसार पर विचले वसीलियां वाले पुर्श विचले लवास दे पक्षों बखरे में मुक गे हन पुर्श ने रंगदार चमकदार रते सजावटी चिज्जां इस्तरी दी वर्तोली छट दिती हन इमें संदर्ता देखे तरविच इस्तरी दीता ना शाही स्तापत हो गई है वैशन दे पक्षों हुन इस्तरी पुर्श दी पिछ लग नहीं सो अगर पुर्श इस्तरीयां दी नकल कर लग पे हन कपड़े तिन मुख उदेशा अधीन पेने जन दी हन सरदी, गर्मी, बचनलाई सजावट वास्ते अते समाजिक शरम कार्ण इह तिन्ने उदेश अग्गे पिछे हुन दे रहन दे हन इक विच त बदिली बाकी दोहन उपर आवित कर दी है मुड विच पत्याँ दे रूप विच कपड़े, मच्छरा, मख्या, कुत्याँ ते दुश्मन दे हमलया तो बचनली पैने जन दे सान फिर पश्मादिया जत्ता नाल श्रीर नू निगा रखंडा काम ले आ गया दुश्मन दी पैडी नाजर तो बचन शर्म तेस जावट देवदेश मगरों उपजे जे मनुख विच जत्ता तो निग प्रावद कारंदी जुगत ना उपज दी ता श्रीर निगा रखंली उसनू हार बेले खांदे रहंदी लोड पैणी सी श्रीकार दुरान मनुख किसे पशु दी जातनू लक दुआले बन के एक हाथ विच डांग सोटा फड़के दोड़दा सी ते मारेगे पशु नू बन के चुकन ले लक दुआले बननी जातनू बरत दा सी मनुखुदा मुडला पहरावा लक दे आले दुवाले दा कजन सी कपडे ओजन दी लोड कटाउं दे हान शुरु विच शिकार किते पशुआं दी जात दा जां सिंग आद सजावटली बरते जान दे सान जिना दो पैनन वाले दी बहाद्री दा पता लगदा सी मारेगे दुश्मना दे दंदा दी माला आते हार पैनने जान दे सन जिना नल होर दुश्मना दे मना विच सहम उपजाया जान दा सी पशुआं दियां हडियां नल सजावट करके कबीला इलाका आते रुतबा दरसाया जान दा सी इना हड़ियां तो ही अग्गे चलके फीतियां फुमना आते फोजी रुत्वियांदार वाज पया अपनी दोलतनों भी कपणियां राही प्रकटाया जानदा सी सोने दे दंद नग हीरे आद एहे ही नहीं सन दस्दे की पैनन बाला अमीर है ऐहे भी दस्दे सन की हो शक्ति शाली है अते जो चाहे प्राब्ट कर सकदे है पुराने जमाने विच्विसरीर दे अगले पासे लगए जक्वान दे नशाना दा माण किता जन्दा सी तूंकि है जुद बिच्द दुशमन वगार दे लगदे सन अते पिछले पास से दे निशानना ते तोमता लग दियां सन क्योंकि है मिदान विचों दोड़न समें लगे मनने जान दे सन इमें हरेक कबिले ते राज कराने दा चिनन दे लवास नरदार्त हो गया केईक बिले कप्ड़े नहीं पैन दे पर हो श्रीर उते पांत पांत दे ले पानाल कुझ पैनने होन दा प्रवावसर्ज दे हन शरम दा संकल्प बदल्दा रहा है शरम लुक आउन ते श्रीर दी सजावट करनी एक दुझे दे व्रोधी संकल्प हन शरम कारन मनुख लुकदा है पर सजावट कारन परगठ हन दा है सजावट नमाशी बिरती है जेड़ी पुर्शादे मकाबले श्रीय विच बदेरे हन दी है सशरम भी श्री नाल सबंदत हन दी है जिस कारनों बदेरे खिच पां दी है इस्तरी अपनी सजावटी जोगता रहीं, पुर्षदे पजाए वसीलियानू मान दी, बर्त दी है, जोकी इस्तरी कपड़े ही नहीं पैनन दी, इक दिरिश भी उसार दी है, कपड़े दे परवाबनू बदाउन ले, अते खिच पैदा करन ले, हार शिंगार नाल नैनक्ष त दिख्य अते मन मोहक बनाए जान दे हन, अते गयने चम को पजाउन दा कार्ज कर दे हन, कपड़े दे रंगा दा बड़ा महत्व हुंदा है, रेक रांग नाल साधी मान सिकता अते कल अपना प्रवाबित हुंदी है, कपड़े दे रंगा सबंदी साधी सारे निर्ने, साधी अपनी चमडी दे रंग नाल सबंदी धुंदे हन, जो दो शिकार दी था खेती बाड़ी उपजीव का दादार बनी, सा जीवन विच पर्मन कटया अते टकाओ आ गया, जिस नाल विया दी प्रथा जायदार दासंकल्प, रो रितन तरम आज दी स्थापना हुई, इमें समा चारक जीवन दे स्थापत हों नाल, दरजेवन दी उस्री, जेडी पहरावे विच भी परगट होई, जिस कार्ण कपड़ें दा महत्व बदेया, पहला कपड़े उन नते कपा तो ही बन दे सान, होली होली होर स्मगरी नाल भी बनाए जान लग पे, उन कपड़े लग पकती किसमदी स्मगरी तो बन दे हन, कियां दे कपड़े उन दे श्रीर नाल सैमत नहीं हों दे, जेड़े कपड़े श्रीर यते सक्षियत नाल एकसुर होन, ओहो जेड़ा परवाव सर्ज दे हन, उसनु रोबते फबत केंदे हन, पुर्ष ले फबत दे अर्थ होर हन, इस्तरी ल पुर्ष दो में कपड़ें राही श्रीर दे प्रवावावा ते पद्र नू उच्छा चुक दे हन। इमें कपड़े सवय परगटावेदा मादें बन दे हन। बच्चेया नू सजाया जानदा है लड़किया ते इस्तरियां सजदियां हन। लड़के ते पुर्ष त्यार हन दे हन। जोके जुग विच बोते कपड़े पैनने तागत दी नहीं कम जोरी दी अलामत समझी जान दी है। इस तरी अक्सर लोड़नालों काट कपड़े इस कारण पैन दी है तागि यहो अपने अंगा विचली रोनक पते कुदर्त वलनों मिले श्रीर गैने सोख्यां विखा सके। सड़े पहरावे नूं फिल्मा ने फैशन विच बदल दिता है। इसे कारण फिल्मा दा प्रवाव डूंगा ते विशाल है। फिल्मा विच कपड़े कामिक दिल्चस्पी उसार दे हन। जोके संसार विच फिल्मा दे प्रवाव दीन ही फैशन विक्सित होया है। शेरी कर्ण परजात अंतर ते सिख्या दे परसार ने कपड़यां परती हर किसे नूँ सुचेत करके फैशन दे लड़ लाया है निरसंदे कपड़यां दा महतब जुरूर है पर कपड़े ही सब कुछ नहीं हुंदे परजात अंतर ने राजसी शक्ती दी प्राप्ती नूँ सब तों बड़ा उदेश बना देता है इसलिए कहा जन्दा है कि जेडे महतबपूर्ण हुंदे हन और कुछ पैन लैन महतबपूर्ण ही रहन दे हन फिर आकल पर खी जंदी है बोते पारे लवास अते अधिक हार शिंगार वाली इस्तरी नूं स्यानी अते सोनी नहीं समझा जंदा उजदा समाज दे हर वर्ग विच दखावे दी बिरती हुंदी है पर समाज विच सब तो वद वसीलियां वाले अते दोलतमंद वर्ग दा लवास इसलिए सरल हुंदा है क्योंकि उना ने अपना लवास इसे नुवखावना नहीं हुंदा ओह अपना प्रवाव अपनी राजसी शक्ती आर्थी जोगता वियुत बंदी अते महतबुन फैसले नाल सर्ज दे हन सोहे वर्ग दखावे दी बिरती तो मुक्त हुंदा है इस तरी विच दखावे दी उतनी नहीं जितनी पेशकारी दी बिरती बिरे हुंदी है उस विच सजन फबन चंगी लगण दी सुबाबिक पर विरती हुंदी है ओह हार शिंगार अपनी परसंटा लई कर दी है सपस्ट है कि आमसदारन लोग कपड़े पैन देहान पुर्शन दा लिवास हुंदा है इस्तरियां दा पहरावा हुंदा है अते विशेश अफसरां ते फैशन किता जानदा है फैशन दा संकल्प उद्जोगी करांती तो मगरोप जया जोद कपड़ें दी बहताद कारन पहरावेस बंदी प्रजोग करन दी बिरती बलवान हुई उद्जोगा कारन आमदना बदन अते सिख्या नाल सोजी बदन कारन फैशन शाही कराने विचो निकल के आम शेरी करा विच प्रवेश कर गया स्कूला काल जाँज उनिवरस्टिया ने फैशन नो फिल्मा देपरवावदें लिया के इस तरी नो अकरशिक बनाया है इस तरी ने नमे फैशन अते पहरावे परचलत किते हन फैशन दार्थ नमे तो है जिसनों पहला नाहंड आया गया होवे जो नमा नहीं जो परंपरा तो हटमा नहीं ओह फैशन नहीं कहा जन्दा एशकारियां ने फैशन विच वनस वन तल्यांदी है बैठे खलोते वेक्तिदा लबास होंदा है चल्दा होया पहरावा फैशन होंदा है श्रीर दी चाल पहरावेनू जबान दिन्दी है अते फैशन स्रीर कहिल जूलनू दिल्चस्प बनाऊंदा है इस तरियां दे कसमे कपड़े उना दे वकवक अंगादी रोन कबदाऊंदे हन जिसकारन पहरावा उना दे श्रीर दा पाग बन जानदा है पुर्षदा श्रीर सिद्ध पद्रा होंदा है सोह बोता फैशन कर भी नहीं सकदा इस्तिरीदे श्रीर विच गुलाईयां अते मोड केड बदेरे होंदे हन जिना नूब आरना ही फैशन कहा जानदा है जोका जुग शर्म शर्माउन दा ब्रोधी प्रगटावे दा जुग है फैशन राही पैनन वाले दी अपने आप बारे सोजी वद्धी है सबय विश्वाश उसर दा है मान विच वद्धा परतीत होंदा है ते समाजिक महत्त प्राप्त होंदा है पर हिसाब कुछ ताही चंगा लगदा है जे संजम अतेस लिक्रेदा गुन वी होगे जोके जुग दीस्तरी लेई परसदा महत्त बद गया है उन फैशन दे खेतर विच माहिर पैदा करन दे अधारे वी हन ते फैशन दे कोर्स भी करवाए जन दे हन बोते जा पारे कपडे पाउन वाले जुरूरी हुंदा है कि ओहो होली चलन लाडे जा दुलहन संत जा राजे राणी वांग नाप नाप के कदम रखन अते बजबा परवापाउं इमें करन ना शान शोकत ताक्त ते खुशाली दा परवाप पैंदा है राजें आते बादशाहन दा लिवास जे शाहना ना होवे ता उना दा रोब नहीं पैंदा बादशाहनों महला गैने आते हत्यारां दी ही नहीं रोब दी भी लोड पैंदी है गुरू गोबिन सिंग जी दा शाही लिवास उना दे परवापनों बदा है कपड़े नाल ही कद दे लम्मे होन, स्रीर दा अकार बदाउन, हते होरां दाते अन्खिचन दा कार्ज किता जन्दा है लम्मे कोट वास्त विच स्रीर बज जा लत्तां दे कुबनू लुकाउन जा टकन लई पैनने जन्दे रहे हैं जोके जुग विच कपड़े कोई नहीं पैननदा, हर कोई फैशन करता है कपड़े यते फैशन दार कपड़े यते शिंगार दी, पांद पांदी समगरी हुन, बड़े वड़े जोग यते बपार बन गी हैं समाजी कते आर्थी खेतर विच हुन फैशन, मुन रंजन, नते खेड़ां दिल चास्पी यते आर्थी कता दे नमें खेतरां वजोबर रहे हैं क्योंकि हर कोई कपड़े पैनदा है, रोज बदल के पैनदा है, अब सरते मिलन वाले वेक्तिन उत्यान विच रख के पैनदा है, सो हर कोई अपने कपड़ें जा पहरावे परती सुचेत है ऐसी आजिक के हो जहे कपड़े पैनिये, इस दा निरना, इस अदार ते उना देसंदा रवी चिता जानदा है, जिना देसंपर्क विचेसी सारे दिन दुरान आउना होनदा है चंगा पहरावा ओह होनदा है, जिड़ा अपने आपनों चंगा लगें, जिस विचेसी सुखे, सुखाले अते परसान महसूस करिए चंगा टुकमा पहरावा ही फैशन होने पड़ता है चैनल नो सब्सक्राइब करनी तानवाद तो अड़ा देन शुब रहे